जिन्दिगी में हमेशा एक बात याद रखना कि जो चीज गमा सकते हो उसे मांगना बंद करो याद रखना सच बोलने की आदत हमें किसी भी परिस्थिती का सामना करने का साहस देती है लोग कितना भी इत्रिच रख ले कपड़ों पर लेकिन आत्मा तो अच्छे कर्मों से ही मांकेगी आदत और संसकार हमें बताते हैं कि हम दो कोड़ी के हैं या सो कोड़ी के कर्म बिना पूछे और बिना बताए ही दस्तक देता है क्योंकि वो चेहरा और पता दोनों ही याद रखता है घर बदल जाए या चेहरे बदल जाए कोई गम नहीं लेकिन सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब कोई अपना बदल जाए हैसियत का कभी अभिमान मत करना त्योंकि उडान जमीन से सुरू होकर जमीन पर ही खत्म होती है याद रखना किसी दूसरों को कष्ट देकर हासिल किये गए सुक की उम्र बहुत छोटी होती है लाइफ जितनी हार्ड होगी आप उतने ही स्ट्रोंग बनोगे आप जितने स्ट्रोंग बनोगे लाइफ उतनी ही इजी होगी बहुत मेहनत लगती है दोस्त कुछ मुकाम हासिल करने में लोग दो पल में ही उसे किस्मत का नाम दे देते हैं हर एक की सुनो और हर एक से सीखो क्योंकि हर कोई सब कुछ नहीं जानता लेकिन हर एक कुछ न कुछ जरूर जानता है दौलत बेसक अमीरों के आंगन में खेलना पसंद करती हो लेकिन खुशी कभी भी दौलत के बंधन में नहीं होती है किसी भी रिलेशन्सीप में इतना मज जुकना कि तूटने के बाद उठते वक्त तुम्हे सहारा लेना परे आग हमेशा अपने ही लगाते हैं जिन्दगी को भी और लास को भी जिन्दगी कभी नहीं रुलाती है रुलाते तो वो लोग है जिन्हें हम अपना समझ लेते हैं जिन्दगी सब के लिए वही है बस फर्क इतना है कि कोई दिल से जी रहा है और कोई दिल रखने के लिए जी रहा है इक्छा पूरी नहीं होती है तो क्रोध बढ़ता है और इक्छा पूरी होती है तो लोग बढ़ता है इसलिए जीवन की हर इस्थिती में धैड़े बनाये रखना ही स्रिष्ठता है सत्य की भूख सब को है लेकिन सत्य जब परोसा जाता है तो बहुत कम लोगों को ही इसका स्वाद अच्छा लगता है समय एक नदी की तरह है हम एक ही पानी को दुबारा नहीं चूश सकते क्योंकि जो धारा बह चुकी है वह फिर कभी नहीं आएगी सारे दुख दूर होने के बाद मन प्रसन्न होगा यह आपका ब्रह्म है हगीकत तो यह है कि मन प्रसन्न रखो सारे दुख दूर हो जाएंगे ये कास्वास का अहम न पालो जो काम खुशी दे वो आज ही कर डालो अपने सफर का रास्ता वह बदलते हैं जिनको खुद पर सक होता है वरना कामयावी के पसीने पर सिर्क मेहनत का हक होता है हर पेर फल दे ये जरूरी नहीं किसी की छाया भी बड़ा सुकून देती है खूबी और खामी दोनों ही होती है हर इंसान में जो तरास्ता है उसे खुशी नजर आती है और जो तलास्ता है उसे खामी नजर आती है जो जुकते हैं जिन्दगी में वो बुझदिल नहीं होते या हुनर होता है उनका हर रिस्ता निभाने का लोगों को परवा नहीं कि आप खुस है या उदास उन्हें परवा है कि आप उन्हें कितना खुस रख सकते हैं याद रखना जिंदगी में खत्म होने जैसा कुछ नहीं होता हमेशा एक नई राह आपका इंतजार कर रही होती है यादे खुसबू की तरह होती है, कितनी भी खिरकी दर्वाजे बंद कर लो, हवा के जोके की तरह अंदर आही जाती है अपना वजूद ऐसा बनाओ, कि कोई आपको छोड़ तो सके, पर भुला ना सके जरूरी नहीं कि हर समय लवो पर खुदा का नाम आए, वो लम्हा भी इबादत का होता है, जब इनसान किसी के काम आए जिन्दगी हमें सिखाती है, कि अगर सांती चाहते हो, तो दूसरों की सिकायत करने से बेतर है, खुद को बदल लो क्योंकि पूरी दुनिया में कारपेट बिछाने से, खुद के पैर में चपल पहन लेना कहीं अधिक सरल है, अनुमान गलत हो सकता है, पर अनुभाव कभी गलत नहीं होता, क्योंकि अनुमान हमारे मन की कलपना है, और अनुभाव हमारे जीवन की सीख है जिस दिन हम ये समझ जाएंगे, कि सामने वाला गलत नहीं है, सिर्फ उसकी सोच हम से अलग है, उस दिन जीवन से दुख समाप्त हो जाएंगे सच्चे लोग दिल में उतनी जगा नहीं बना पाते हैं, जितनी जगा मतलबी और चापलूस बना लेते हैं अभिमान नहीं होना चाहिए, कि मुझे किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी, और यह वहम भी नहीं होना चाहिए, कि सब को मेरी जरूरत पड़ेगी अपने सोभाव को चिर्चिरा मत कीजिए, अगर कोई बात छोटी करे, तो आप दिल बड़ा कीजिए याद रखना, जब तक सत्य घर से बाहर निकलता है, तब तक जूट आधी दुनिया घूम लेता है कुछ पास आएंगे, कुछ दूर जाएंगे, बहुत कम लोग ही है, जो निश्वार्थ रिष्टे निभाएंगे कभी कभी मन को मना लेना ही बहतर होता है, हर जिद्ध हमें खुशी नहीं देती सच्चे लोगों पर भी उतना ही विश्वास रखिए, जितना दवाईयों पर रखते हैं, बेसक कड़वे होंगे, लेकिन आपके लिए फाइदे मन ही होंगे